एक बार सभी मित्रों को राम राम। मित्रों स्वागत है आप लोगों को फिर से। देखिए प्रमुख ऐतिहासिक कथन हम लोग पढ़ रहे थे इतिहास में, आपको पता है एक कथन देखे वहां से सवाल पूछा जा सकता है। एक पार्ट में आपको पहले पहुंचा चुका हूं साथियों, दूसरा पार्ट और सवाल यहां से पक्का बनता है। अब आप पूरे इतिहास की छटनी करने तो बैठेंगे नहीं भाई, पूरे इतिहास की छटनी करके फिर देखें आप लोग कौन कौन सा ऐतिहासिक कथन है। मैं आपको एक करके दे रहा हूं, प्लस मैं आपको समझाता हुआ दे रहा हूं साथियों। आइए सभी का स्वागत है और जो साथी नए हैं वे चैनल को subscribe करें। साथियों RAITHAN का मतलब ही राजस्थान है और राजस्थान का प्राचीन नाम RAITHAN, इसका मतलब ये चैनल है वे RAJASTHAN GK को ही समर्पित है। बहुत बढ़िया साथियों, देखिए हम लोग बात कर रहे हैं बीरबल सिंह। आप सभी जानते हैं साथियों ये शहीद भाई बीरबल सिंह है जो आपके बीकानेर के हैं। आपको पता है कि ये शहीद हुए थे साथियों रायसिंह नगर में और फिर ये वहां बीरबल सिंह दिवस ही मनाया था। तब इन्होंने एक बात कही थी कि इस झंडे की लाज मैं अब आपको सौंपे जा रहा हूं, कि आप, मैं तो जा रहा हूं लेकिन झंडे की लाज मैं आपको सौंप के जा रहा हूं। शहीद बीरबल सिंह का कथन है साथियों, बीकानेर रियासत से संबंधित है और बीकानेर ने बीरबल सिंह दिवस मनाया था। बीकानेर प्रजा परिषद का एक अधिवेशन था रायसिंह नगर, वहां साथियों ये झंडा था। और फिर ये साथियों झंडा गाना, झंडा गीत गाना, झंडा लगाना सब आजादी का प्रतीक था और कभी राजा नहीं चाहता था कि मेरे रियासत में आजादी के स्वर उठे साथियों। मथुरादास माथुर, आपने साथियों एक कांड पढ़ा होगा और उस कांड का नाम है डाबड़ा कांड। कौन सा कांड? डाबड़ा कांड। डाबड़ा कांड के बारे में आपने सुना होगा। डाबड़ा कांड, ये डाबड़ा कांड है साथियों नागौर में हुआ था। आपको सबको पता है कि आपके यहाँ जो मारवाड़ लोक प्रजा परिषद उसका एक अधिवेशन था, वहां साथियों कार्यकर्ता गए हुए थे, उन कार्यकर्ताओं को शरण दी साथियों। आपके मोतीराम था, रघुराम था, पन्नालाल था, अलकाराम था, इन्होंने शरण दी थी, ठीक है, तो उन्हें मौत घाट उतार दिया। तब ये मथुरादास माथुर ने बात कही थी ये कि, कि मैं आधी शताब्दी के राजनीतिक जीवन में यदि पीछे मुड़ के देखता हूं तो मुझे डाबड़ा जैसी झकझोर करने वाली घटना नहीं दिखाई देती है। किसके संदर्भ में कहा? डाबड़ा कांड के संबंध में। और किसने कहा? मथुरादास माथुर ने। दोनों ही बात आपको ध्यान रखनी है। जमनालाल बजाज साथियों आपके जयपुर प्रजामंडल के सक्रिय कार्यकर्ता हैं, अध्यक्ष भी रहे हैं, पुनर्गठनकर्ता भी रहे हैं। इन्होंने हौसला बढ़ाया था कि भाई ऐसा है मैं तो गिरफ्तार हो गया लेकिन चिंता मत कीजिए, हम लड़ाई के मध्य में पहुंच चुके हैं। प्रजामंडल आंदोलन के संदर्भ में यह कथन कहा गया है। विजय सिंह पथिक साथियों आपको पता है, विजय सिंह पथिक ने कहा कि लाटा और कूता जो आपकी पद्धति है साथियों उसका विरोध किया और इन्होंने हरियाली अमावस्या के दिन आपको पता होगा ऊपर माल पंच बोर्ड का गठन किया। तब इन्होंने दो बात कही कि लाटा कूता जागीरदारों द्वारा किसानों की लूट बन गई है, हरियाली अमावस्या के सुखद भविष्य को जान लो, स्वतंत्रता के युद्ध धर्म युद्ध की ठान लो। तो हरियाली अमावस्या के दिन स्थापना की, आपको पता हरियाली अमावस्या श्रावण अमावस्या को आती है साथियों और उदयपुर में मनाई जाती है। तब इन्होंने कहा हरियाली अमावस्या के सुखद भविष्य को जान लो, स्वतंत्रता के हित धर्म युद्ध की ठान लो। ये आप लोग ध्यान रखें, विजय सिंह पथिक का कथन है साथियों।
आगे बात करें राव कृष्ण सिंह। राव कृष्ण सिंह ने मित्रों एक कर लगाया था, आप सब जानते हो, उस कर का नाम है चौरी कर। चौरी कर लगाया 1903 में और यह कहा कि जो भी किसान अपनी बेटी के विवाह करेगा उन्हें पांच रुपए टैक्स के रूप में देना पड़ेगा। तो साथियों 1905 में ये सब लोग पहुंचे ठाकुर के पास और कहा कि इन कुंवारी कन्या है, इनका विवाह नहीं किया है। तो साथियों इनको अपमानित कहा करके कहा कि इन विवाह योग्य लड़कियों को बाजार में बेच दो और मेरा चौरी कर चुका दो। ये कृष्ण सिंह का थोड़ा सुपर फास्ट रखना पड़ेगा। विजोलिया कार्यकर्ता साथियों नारायण सिंह है, नारायण सिंह को गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार किया जाता है तो फिर क्या होता है कि गिरफ्तार किया जाता है तो साथियों यहाँ के जो बीका आपके बिजोलिया कार्यकर्ता है वे सब एक हुए और इन्होंने ये नारा दिया कि इन्हें छोड़ दो या हमें जेल दो। भाई या तो आप इन्हें भी छोड़ दीजिए या हमें भी जेल दीजिए। ये बिजोलिया कार्यकर्ताओं ने नारायण सिंह को गिरफ्तार करने के संदर्भ में कहा गया कथन है, बहुत अच्छा कथन आपका बन सकता है। सीता देवी साथियों आपके अलवर की ए, ए, किसान ए, जो आंदोलन हुआ आपके नीमूचाना, उसमें साथियों किसानों को ललकारने का काम किया वे सीता देवी ने। सीता देवी के संबंध कहां से? अलवर रियासत से। हम नीमूचाना के लोग किसी भी हालात में ठिकानेदार को अधिक लगान नहीं देंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा। उक्त कथन किसका है? सीता देवी का है साथियों। मोतीलाल तेजावत की बात करें, भाई वीडियो को लाइक जरूर करना साथियों, शेयर करें आप लोग, लाइक तो आपको करना ही है, वाकई आपको पसंद आ रहा है, लाइक करेंगे साथियों तो यूट्यूब कहीं ना कहीं प्रमोशन में आपके चैनल को भेजेगा। तो आप सभी का साथियों में निवेदन है और धन्यवाद दूंगा कि आप इस चैनल को आगे बढ़ाएं, ग्रोथ करें साथियों। मोतीलाल तेजावत आपको पता है साथियों, वही मोतीलाल तेजावत है जो कि मेवाड़ की पुकार नामक पुस्तक लिखते हैं और आपके कोलियारी गांव उदयपुर में जन्मता है साथियों। आदिवासियों का मसीहा कहते हैं, आदिवासियों का बाबूजी कहते हैं, क्योंकि आदिवासियों के दुख दर्द से संबंधित इन्होंने एक इक्कीस सूत्रीय मांग लिखी जिसे मेवाड़ की पुकार कहते हैं। इन्होंने कहा हाकिम और हुकुम नहीं, मैं हाकिम और हुकुम को तो जानता ही नहीं हूं, ठीक है, हाकिम मतलब राजा नहीं है और उनका आदेश नहीं है। बी एफ भरूचा साथियों, वह रूसी क्रांति को प्रत्येक प्रातःकाल में याद कर लिया करे, यह कहा था अलवर के महाराजा को चेतावनी देता कि रूस में जो क्रांति हुई है किसानों की उसे याद कर लो, ऐसा ही यहां हो सकता है। तो वह रूसी क्रांति को प्रत्येक प्रातःकाल में याद कर लिया करे, यह कथन बी एफ भरूचा का है साथियों, ये ध्यान रखें आप लोग। नेक्स्ट बात करें हम लोग यहाँ पे तो यदुनाथ सरकार जो आपकी राजपूताना रेजिडेंसी है साथियों, तो उसके संदर्भ में कहा गया है कि समस्त राजस्थान एक ऐसा अजायब घर बन गया था जिसके पिंजरे के न तो कहीं दरवाजे थे और न ही पहरेदार थे। अच्छा क्वेश्चन बनेगा, समस्त राजस्थान एक ऐसा अजायब घर बन गया था जिसके पिंजरे के न तो कोई दरवाजे थे और न ही पहरेदार थे। बढ़िया क्वेश्चन बनेगा, कौन कह रहा है? यदुनाथ सरकार का कथन है साथियों। माणिक्यलाल वर्मा, आपको पता है कि ये माणिक्यलाल वर्मा मेवाड़ के जो महाराणा है साथियों भूपाल सिंह, वे एक बार एकीकरण में देरी कर रहे थे शामिल होने के लिए, तब इन्होंने कहा था कि मेवाड़ की 20 लाख जनता के भाग्य का फैसला अकेला महाराणा भूपाल सिंह नहीं कर सकते, ये आप लोग ध्यान रखें। महात्मा गांधी साथियों, अर्जुन लाल सेठी है, इन्होंने एक बार निर्णय लिया कि मुझे राजनीति से तटस्थ रहना है, तब महात्मा गांधी ने कहा अर्जुन लाल सेठी के संदर्भ में क्या कहा था, सेठी जी आप जैसे लोग यदि राजनीति में तटस्थ हो जाएंगे तो देश कैसे आजाद होगा। सेठी जी आप जैसे लोग हैं यदि राजनीति में तटस्थ हो जाएंगे तो देश कैसे आजाद होगा साथियों, ये कथन किसका है? महात्मा गांधी जी का है। दामोदर दास राठी साथियों, जिन्हें हम सशस्त्र क्रांति का भामाशाह कहते हैं, पढ़ा चुका हूं मैं।
सशस्त्र क्रांति, क्या कहा मैंने? सशस्त्र क्रांति का भामाशाह कहते हैं। तो सशस्त्र क्रांति का भामाशाह हम लोग कहते हैं, वे किसे कहते हैं? दामोदर दास राठी को। साथियों, इन्होंने कहा था कि ऐसा है, मां की बेड़ियां टूटनी चाहिए, धन की कमी कहीं बाधक नहीं होगी। क्या कहा? मां की बेड़ियां टूटनी ही चाहिए, धन की कमी कहीं बाधक नहीं होगी। तो अच्छा कथन बनेगा, मां की बेड़ियां टूटनी ही चाहिए, धन की कमी कहीं बाधक नहीं होगी। ये कथन है साथियों दामोदर दास राठी साहब का, ये भी आप लोग ध्यान रखें, बढ़िया आपका क्वेश्चन यहां से बन सकता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें हम लोग साथियों, ये रहा देखिए भाई, जो भी साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना भैया ना। हनुवंत सिंह जोधपुर के महाराजा, एकीकरण समय की बात कर रहे हैं साथियों। इन्होंने जब वहां विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर रहे थे तो वीपी मेनन से कहा कि मैं तुम्हारे दबाव में आने वाला नहीं हूं। यह कथन किसका? हनुमंत सिंह का। मोहम्मद अली बेग साथियों, आपको पता है 3 जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच में क्रांति हुई। नीमच की क्रांति का नेतृत्व करने वाला मोहम्मद अली था। और साथियों इन्होंने जब वफादारी की कसम दिलाई दिलाई जा रही थी तब इन्होंने एक बात कही कि भाई ऐसा है कि क्या आपने वफादारी कसम का पालन किया है, क्या आपने अवध गुलाम नहीं बनाया? अवध का नाम इसलिए क्योंकि अवध का रहने वाले थे। तो क्या कहा है, क्या अंग्रेजों ने शपथ भंग नहीं की, क्या अंग्रेजों ने अवध पर अत्याचार नहीं किए, इसलिए आपको यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय सैनिक अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। बहुत अच्छा कथन है। क्या अंग्रेजों ने शपथ भंग नहीं की, क्या अंग्रेजों ने अवध पर अत्याचार नहीं किए, इसलिए आपको यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय सैनिक अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में कहा गया कथन है साथियों, ध्यान रखें आप लोग कि आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह व उसके सहयोगियों का विरोध अपने स्वामी तख्त सिंह, ये मेलेसन का कथन है, क्योंकि साथियों यहाँ के जो आउवा के ठाकुर हैं कुशाल सिंह और तख्त सिंह के बीच में बिथोड़ा के उत्तराधिकार को प्रश्न को लेकर विवाद चल रहा था। और मेलेसन कह रहा है कि भाई ऐसा है कि आउवा में जो ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत था, वे उनका विद्रोह अंग्रेजों के खिलाफ नहीं था, वे वहां साथियों ध्यान रखना कि वहां के राजा अप्रिय शासक तख्त सिंह के खिलाफ था। बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। कौन कह रहे हैं? मेलेसन कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह व उसके सहयोगियों का विरोध अपने स्वामी तख्त सिंह के विरोध में था, न कि अंग्रेजों के। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में कहा गया। यह कथन किसका है मित्रों? मेलेसन का। यह भी आप लोग ध्यान रखें बहुत बढ़िया तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, देखिए आपको ये रहा कि आप लोगों के कैप्टन शावर साथियों, आपके तात्या टोपे राजस्थान आए थे, तात्या टोपा को पकड़ा गया, फांसी दी गई साथियों। और ये कैप्टन शावर्स हैं, ये आप लोगों के मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट है। इन्होंने ये कहा था कि दो कथन इनके बारे में कहा था कि तात्या टोपे ब्रिटिश राज्य का नागरिक व निवासी नहीं था, इस पर देशद्रोह का अपराध कहां तक न्यायोचित कहा जा सकता है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में कहा है कि ब्रिटिश राज्य का नागरिक नहीं था, इसका मतलब वे भारत का नागरिक नहीं था, जो ब्रिटिश प्रांत था, देशी भारत से थे। और यहां सजा देना साथियों ब्रिटिश सरकार काम कहां से आ गया, दे तो राजा दे, ये इसका कथन है। फिर आगे कहा है इतिहास में तात्या को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा। क्या कहा है? इतिहास में तात्या को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि इस सजा के लिए किसने स्वीकृति दी और किसने पुष्टि की। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में कहा गया कथन है साथियों, ध्यान रखें आप लोग।
शंकरदान सामोर का है कि जठे गयो जग जीतियो खटके बिन रणखेत, तगड़ो लड़ियो तातियो हिंदू थान रे हेत। तो ये आपके सवाल अच्छे बनेंगे भाई। लाइक प्लीज, प्लीज लाइक और सपोर्ट साथियों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया साथियों। अगर वाकई ही आप ये बात को स्वीकार कर रहे हो कि गुरुजी मजा आ गया तो बिल्कुल लाइक करके साथियों मेरा हौसला बढ़ाएं। लॉर्ड केनिंग का कथन, देखो ये तीनों चारों कथन आपके लिए अच्छे हैं और नए हैं साथियों, कि इन्होंने तूफान में तरंग अवरोध का कार्य किया, नहीं तो हमारी किश्ती बह जाती। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में यह कहा गया कथन, क्या कहा है कि ये साथियों आप लोगों के जो देसी राजा हैं, क्या कहा मैंने, देसी राजा, देसी राजाओं ने अंग्रेजों का सहयोग किया था, आपको पता है। ये यही कह रहे हैं कि इन्होंने साथियों तूफान में अवरोध का कार्य किया, यानी तूफान आया था उसमें साथियों अवरोध का कार्य किसने किया, राजाओं ने किया। उस संदर्भ में यह कथन है आपके, क्या है कि इन्होंने तरंग में, तूफान में तरंग अवरोध का कार्य किया, नहीं तो हमारी किश्ती बह जाती। अठारह सौ सत्तावन क्रांति में अंग्रेजों को दिए गए सहयोग के संदर्भ में है देसी राजाओं ने। क्लियर? आगे देखते हैं। जॉन लॉरेंस, यदि विद्रोहियों में एक भी योग्य नेता रहा होता तो हम सदा के लिए हार जाते। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के संदर्भ में कथन है कि इनमें एक भी योग्य नेता रहा तो हम सदा, सदा के लिए हार जाते। क्या कहा मैंने, हम सदा के लिए हार जाते साथियों। और महाराजा उदयभान सिंह तब सबसे अंत में एकीकरण पर हस्ताक्षर कर रहे हैं साथियों। सबसे पहले सात अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस शार्दुल सिंह ने किए और चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस सबसे अंत में धौलपुर राजा उदयभान सिंह ने कहा। तब एक कथन कहा, इन हस्ताक्षरों के साथ ही साथ आपके और हमारे पूर्वजों के बीच सन सत्रह सौ पैंसठ में हुई संधि का खात्मा हो गया। कि इन हस्ताक्षरों के साथ ही आपके और हमारे पूर्वजों के बीच सन सत्रह सौ पैंसठ में हुई संधि का खात्मा हो गया। किसका है? महाराजा उदयभान सिंह का। बढ़िया प्रश्न बनेगा साथियों आप लोगों के, ये मैं अभी टेलीग्राम पे डाल रहा हूं, ठीक है। दो तीन पीडीएफ बाकी है, अभी डाल रहा हूं साथियों। टेलीग्राम को ज्वाइन करें, RAITHAN के नाम से टेलीग्राम है। अच्छे टॉपर बने, मेरी शुभकामना है। टॉप बनाने का रास्ता मैं दे रहा हूं साथियों, उस रास्ते पे चलना आपको पड़ेगा। और मेरी तरफ से आपको भी राम राम साथियों, और आपके घर वालों को राम राम। कह देना घर वालों से कि फिर से अलवर वाले सरकार राम राम आ गए। धन्यवाद, थैंक यू.